Hi friends, welcome back to my channel. तो जैसे कि मैडम के दो दो व्लॉग्स आए पड़े हैं और इन दिनों मैं भी बहुत ज़्यादा बिजी थी तो मैं video नहीं बना पाई। तो चलिए video बनाते हैं और रिएक्शन देते हैं इनके आए हुए व्लॉग्स के ऊपर। अब मैडम ने अपना पचका किया हुआ व्लॉग डाला जिसको सारी दुनिया ऑलरेडी अपलोड कर चुकी थी, तो उसमें क्या ही देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। लेकिन फिर भी मैडम ने तो डाला क्योंकि उनको तो उनकी तो ये जॉब है, उनको तो ये करना ज़रूरी था और इनको ये भी दिखाना था कि मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मेरा मीटअप कैसा रहा। सो उससे पहले, मीटअप से पहले ये जाती हैं किसी से मिलने के लिए, जो कि वो खुद भी एक youtuber हैं और एक जानी मानी जो एक हमारी सेलिब्रिटी हैं, एक हमारी प्लेयर हैं, उनकी सिस्टर भी हैं। तो अब वो कहती हैं कि हमने इनसे व्लॉगिंग शुरू की और ये कहती हैं वो मेरी इंस्पिरेशनल हैं। जितना इन्होंने अपने व्लॉग में लिया उन्होंने तो उतना भी कंटेंट व्लॉग में नहीं ले पाए हैं। तो ये वहाँ पर उनके यहाँ जाते हैं और वहाँ सो कॉल्ड लंच डिनर जो भी कुछ होता है वो सब करते हैं और वो जैसे उनका कंटेंट है, जिस तरह का वो जो भी कोई सो कॉल्ड इंटरव्यू लेती हैं, इस तरह का वो इंटरव्यू इसमें से दे देती हैं। और जैसे कि हमने पहले ही कहा है, बड़ी अभी तक हुई नहीं है, बेकर, बेशक हमारी इनकी एज बत्तीस साल की हो गई हो, लेकिन बड़े अभी दोनों में से कोई भी नहीं हुआ मेरे हिसाब से। पहले मुझे लगता था कि जो फ़नी है ना वो बहुत मैच्योर है, लेकिन वो बिल्कुल मैच्योरिटी लेवल उनका साफ साफ इन दिनों कुछ साफ दिखाई दे रहा है कि दोनों का मैच्योरिटी लेवल कितना है। मतलब कहने को पर्स कैरी करती हैं, पर्स के ऊपर इतना बड़ा कंटेंट बना रही थी, मेरा ये मैचिंग पर्स, मेरा वो मैचिंग पर्स, रिजा तुम्हारे पास मैचिंग पर्स है क्या नहीं है, फिर वाइट वाला मैचिंग पर्स ले आई, और उसके बावजूद भी फ़ोन पर्स में नहीं रख के जाते और फ़ोन को खो देती हैं। और वो बाई चांस वो फ़ोन मिल भी जाता है, अगर कोई उठाकर ले भी जाता तो क्या इनको पता चल पाता, लेकिन लापरवाह लोग हैं तो इसलिए इनको ज़्यादा फ़र्क भी नहीं पड़ता। कोई बात नहीं, डेढ़ लाख रुपए का फ़ोन था, खो जाने तो डेढ़ लाख रुपए का फिर से फ़ोन आ जाएगा, कौन सी बड़ी बात है। ये इतनी लापरवाह है, इसको किसी भी चीज़ का कोई कदर नहीं रहती है, कोई भी चीज़ की कदर नहीं रहती, चाहे फिर वो कपड़ा हो, फ़ोन हो, मोबाइल हो, वो उसको वहाँ पे सोफे पे छोड़ कर आ गई और वहाँ पर से किसी ने उठाकर गार्ड के पास जमा करा दिया। बाई चांस कोई ले ही चला जाता तो कोई ही फ़र्क पड़ता, क्या ही फ़र्क पड़ता फ्रेंड्स। ऊपर से एक दूसरे के ऊपर ब्लेम डालने हैं कि मैंने वहाँ रख दिया, मैंने वहाँ रख दिया, और सफाई क्या दे रही हैं कि नहीं, एक से फ़ोन आता है, एक से शूट करते हैं। क्या हर टाइम फ़ोन पर ही लगी रहती हो क्या? शूट करते टाइम तो फ़ोन पर नहीं रहती हो ना, तो उसको पर्स में डाल लो और एक से शूट करोगे तो डेफिनेटली वो हाथ में रहेगा ही रहेगा। और वैसे भी अब तो दो की जगह चार हाथ हो गए हैं ना शूट करने वाले, दो आपके और दो आपके फ़नी के। और उसके बाद थोड़ा सा काम और फिर उसके बाद खाना, फिर थोड़ा सा काम, फिर उसके बाद खाना, फिर चाय, फिर नाश्ता, फिर बिस्किट, यही सब चलता रहता है। फिर आ गए हैं स्पाइस समथिंग करके कोई जगह है वहाँ पे, और वहाँ पे खाने की वैरायटी फिर से ट्राई करनी है ना फ्रेंड्स, क्योंकि हमारा वज़न घट नहीं रहा है ना फ्रेंड्स, हमारा वज़न बढ़ रहा है और हमें और बढ़ाना है। और एक बार फिर से मैडम की डिमांड पर फिर से आ गए पिस्ता हाउस चाय पीने, वो भी वो केसर वाली चाय। क्या है ना फ्रेंड्स, चाय के बिना तो सांस भी नहीं ली जाएगी, फिर कैसे सांस आएगी। अब आगे ज़िंदगी चलाने के लिए तो चाय पीनी ज़रूरी है ना फ्रेंड्स। और उसके बाद सपोर्ट सिस्टम और बैकबोन दोनों रेडी होकर निकल जाते हैं उन मैडम के घर जाने के लिए जहां पर वो सो कॉल्ड इंटरव्यू या जो कुछ मीटअप था वो रखा गया था। एक्चुअली वो एक कोलैब था, क्योंकि इनकी जो ज़्यादा जनता है ना वो यहाँ से दिखाई नहीं दे रही थी। वो इसलिए नहीं दिखाई दे रही थी, हमें अंदाज़ा लग गया था कि जब ये यहाँ पर आई थी और इन्होंने अपना पहला कदम रखा था, जब यहाँ के हैदराबाद की ज़मीन पर और पहले लोग से इंटरेक्ट हुए थे, यानी कि जो टैक्सी ड्राइवर भैया है वो उनसे इंटरेक्ट हुए थे। वो एक youtuber है और एक youtuber होने के नाते भी वो एक बड़े youtuber को नहीं जानते, यानी कि वो उनकी नज़र में ज़्यादा बड़ी youtuber नहीं होंगी, जिनको पता ही नहीं है कि saba ibrahim मैडम कौन है। और वो हैरान हो रहे थे नाम सुनकर कि अच्छा इतने subscriber हैं, तो उनका जो बहुत ठंडा सा रिएक्शन था उससे मुझे लगा ही था कि उनके बहुत ज़्यादा subscriber वहाँ पर नहीं है। लेकिन ये जो कोलैब है एक तरीके का मेरे लिए बिल्कुल बेकार है, क्योंकि उनकी जो जनरेशन है, उनकी जो जनता है वो बिल्कुल अलग टाइप की जनता है और आपकी जो जनता है वो बिल्कुल अलग टाइप की जनता है। आपकी जो जनता है वो उनको प्रेफर नहीं करेगी, जो उनकी जनता है वो आपको बिल्कुल भी प्रेफर नहीं करने वाली है। और वहाँ से जो है दुनिया भर का वापस से, जैसे कि मैं कह रही हूँ आजकल इन दिनों टिंट कुछ ज़्यादा ही लगा रही हैं, गाल बिल्कुल लाल एकदम गुलाबी करके वो किस तरह का मेकअप कर रही हैं इनको खुद भी समझ में नहीं आ रहा है। क्या शीशे को देखती हैं एक बार घर से बाहर निकलने के बावजूद भी एक हिजाबी लड़की को इस तरह की चीज़ें शोभा देती हैं क्या, पता नहीं इनके अंधभक्तों लोगों को ये चीज़ें अच्छी लगती होंगी। और उसके बाद जब वो मिलने के लिए गई उन मैडम से, तो देखो जितना कलर इनका फेयर है उतना ही कलर उन मैडम का भी फेयर है, लेकिन जितनी नेचुरल ब्यूटी उन मैडम की दिखाई दे रही थी, इनका साफ साफ दिखाई दे रहा था इनका मेकअप कितना ज़्यादा लगा हुआ है चेहरे पे। और लोग कहते हैं कि ये बहुत सिंपल है, बहुत ज़्यादा डाउन टू अर्थ है। कोई डाउन टू अर्थ नहीं है इनकी। अगर कुछ देखना ही है ना तो इनकी पिछली video उठा कर देखो, डम्स बेड पे जो ये video बनाते थे, टिकटॉक पे जो ये video बनाती थी, आज भी किस किस तरह के किस वाली, लिप किस वाली, चुम्मी, गीली चुम्मी, इस तरह के जो वीडियोज़ इन्होंने बना रखी है ना, क्या एडमायर करेंगी लड़कियां इनको, ये क्या लड़कियों को ये सिखा रही हैं, ये क्या इन्फ्लुएंस कर रही हैं ये नई जनरेशन को। मुझे तो सच में सुनकर और देखकर बहुत ही ज़्यादा दुख होता है उस आने वाली जनरेशन को जो इनको देख देख कर सीख रहे हैं। छोटे छोटे बच्चे भी जो है ना इनके व्लॉग्स देखते हैं, क्या दिखाती हैं ये व्लॉग्स में। अब देखिए ये इतनी बड़ी youtuber हैं और वो भी youtuber हैं, वो एज ए टीम के साथ काम करती हैं, बहुत ही सिंसियर तरीके से काम करती हैं। उनकी लुकिंग वाइज भी वो बहुत ही ब्रिलियंट लग रही थी, एकदम से फर्स्ट क्लास वेल ड्रेस थी, अच्छा सा मेकअप गेटअप जो भी था हल्का फुल्का तो किया तो उन्होंने भी था, लेकिन दोनों बराबर में खड़े हुए थे ना, पर्सनैलिटी वाइज बिल्कुल डिफरेंट लग रहे थे। इसको कहते हैं एक टीम के साथ एक परफेक्शन के साथ काम करना। अरे एक ये मैडम है इतना पैसा कमाती है लेकिन एक टीम हायर नहीं कर सकती, एक किसी एडिटर को नहीं रख सकती, अजीब अजीब से वो लगा लेंगी। कभी जैसे वो बेड पे लेटते तो धड़ाम से आवाज़ आती है कि जैसे बॉम्ब गिरा है, कभी कुछ पी रही हैं तो उसमें अजीब अजीब गुड़ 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 की आवाज़ भर लेती हैं। मतलब इनको सेंस नहीं है, इतना पैसा कमा रहे हैं तो एक डिग्निटी के साथ एक अच्छी सी मेंटेनेंस के साथ काम करें ना तो और भी जो चीज़ें हैं वो अच्छी लगेंगी। और इनकी जो चीज़ें हैं जो हम जैसे लोगों को बुरी लगती है और हम जैसे लोग उनको पिक करते हैं, बहुत सारे इनके subscriber भी हैं जो इनको मैसेजेस करते हैं, कमेंट्स करते हैं। आप लोग जाकर वहाँ पर देख सकते हैं किस तरह के इनको कमेंट्स रिसीव होते हैं। दोनों की पर्सनैलिटी एकदम बिल्कुल डिफरेंट है, एक हाई फाई इंग्लिश बोलने वाली और एक को बिल्कुल इंग्लिश जीरो समझ में आने वाली। और कहती हैं, कहती भी तो है ना सामने से, हम तो देसी हैं भाई, हम तो हिंदी ही बोलेंगे। और जो वो इंटरव्यू लेती हैं वो टोटल इंग्लिश में लेती हैं और या फिर अपने उस भाषा में लेती है। तो लोग कहते हैं कि उसको उर्दू या हिंदी में भी आप अपने पॉडकास्ट वगैरह इस तरह की चीज़ें बनाएं, तो लोग उनको कहते हैं, जो वो कहती हुई नज़र भी आई थी। तो जब बात करने का तो तरीका जो टॉक ऑफ वे था ना, वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया और फर्स्ट क्लास लगा मुझे उनका। का और जिनको दीन का नहीं पता, दुनिया का नहीं पता, वो कह रहे हैं जो तुमने बोला ना वो बहुत ही बढ़िया बोला, बहुत अच्छी तरीके से किया, क्योंकि वो उनसे पूछ रही थी कैसा किया मैंने, तो उन्होंने कहा कि जैसे किया ना बहुत ही बढ़िया किया, तुमने इतना बढ़िया बोला, बहुत ही बढ़िया बोला। क्या बोला कुछ समझ में नहीं आया होगा। फिर वहाँ पे खाना पीना खा के लंच डिनर जो भी था वो सब कर करा के वो वहाँ से निकल जाती हैं, क्योंकि इनका मैडम का होता है मीटअप। अब मीटअप में क्या पचका हुआ था वो तो आपको पता ही है। मीटअप रख तो लिया इनसे, लेकिन इनसे वो मेंटेन नहीं किया गया, इनसे वो जो ना संभाला नहीं जा रहा था इस कदर, मतलब इनको सेल्फी वीडियोस देने का इतना ज़्यादा शौक था कि वो भड़बड़ाहट में इतना ज़्यादा बोल दिया। इनको ये नहीं पता था कि जब भीड़ आती है तो वो भीड़ किस तरह से जो है गलत इफेक्ट हो सकता है अगर आप एक गलत चीज़ें कर दें। इन्होंने गलती से ये कह दिया कि मैं सबको फ़ोटो दे के जाऊंगी, सब अपना कैमरा ऑन करके आ जाओ, और भीड़ जो है वो इतनी टूट पड़ी। बाद में पता चला कि इनको वहाँ पे एनजाइटी हो गई, वहाँ पे जो है वो भीड़ संभाले नहीं जा रही थी। और हमने देखा था वो वाला सीन जहाँ पे इनको जो इनके गार्ड थे वो इनको संभाल नहीं पा रहे थे, जो फनी भाई थे उन्होंने माइक में ले लिया, वो क्या कह रहे थे वो समझ में नहीं आ रहा था, पब्लिक क्या कर रही थी वो समझ में नहीं आ रहा था, और इनको बीच में घेरे हुआ था। वैसे तो ये बहुत चीज़ों से बचती हैं कि टच नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते। अब अच्छा लग रहा था जब वो सपोर्ट करते हुए इस तरह से टच कर रहे थे भीड़ में, भीड़ भी तो तुमने ही आकर्षित की थी ना, आपने ही तो इन्वाइट किया था इस सारी मुसीबत को, क्योंकि उन्होंने इंटरव्यू लिया तो अब मैडम भी तो अपने उसमें फीचर करेंगी ना उनको। तो कहती है कि ठीक है, मैं, मैं इनसे बहुत ज़्यादा एडमायर होती हूँ, मैं उनसे बहुत सारी चीज़ें सीखती हूँ, तो चलो उनसे भी हम कुछ सवाल पूछ लेते हैं। उनसे सवाल पूछती है कि आप कैसे मैनेज करती हो इन सब चीज़ों के लिए। तो उन्होंने कितनी शिद्दत के साथ और कितनी डिग्निटी के साथ बताया कि मेरे मतलब अपने हस्बैंड का नाम लेके कि वो मुझे फुल सपोर्ट करते हैं और मेरे इन लॉज जो हैं वो मुझे फुल सपोर्ट करते हैं, वो तो बल्कि मुझे अपने बेटे से भी ज़्यादा ऐसे लगता है कि जैसे मैं बेटी हूँ और वो दामाद हैं। और देखो जिनको आप एडमायर करती हैं, जिनको आप फॉलो करती हैं, वो भी अपने इन लॉज के साथ रहकर ही वो सारी चीज़ें कर रही हैं। ये चीज़ें तो आप भी कर सकती थी मैडम, कुछ तो अच्छी चीज़ें सीख ली होती इनसे। और मीटअप में जाने से पहले पैकिंग और सारा समय समेट रहे होते हैं, क्योंकि उनके अबाया पे प्रेस करके दिया होता है हमारे फ़नी भाई ने, जो क्योंकि इनको तो आदत है सिकड़े हुए कपड़े पहनने की, तो वो प्रेस करके फ़नी भाई ने दे दिया। और वो जब वो काम कर रहे थे तो वो डायलॉग मारते हैं, शादी ना करना यारो, तो कहते हैं कि अच्छा अब तो तुम अपने इलाके में भी नहीं हो, मेरे भाई लोग आ जाएंगे, तो मतलब वो सो कोल्ड वहाँ की लैंग्वेज बोलने की कोशिश करी थी। और उसके बाद वापस से फिर से मेकअप थोप के दुनिया भर का टिंट लगा के, जो कि बहुत ही अजीब लग रहा था, जिससे ऐसा लग रहा था जो भी एज है ना उस एज से भी ज़्यादा एज की लग रही थी, उस तरह का मेकअप करके और नया सा टिंच वाला बिल्कुल अबाया पहन के, जिसमें कि वो थोड़ी सी ठीक लग रही थी, क्योंकि इनको तो आदत है सुकड़े सुकड़े से सब कपड़े उल्टे सीधे ठूस ठास के ले आती हैं और उनको वैसे ही पहन कर निकल भी लेती हैं और जर्नी जाती हैं फिर अपने मीटअप में। और उसके बाद तो मीटअप का आपको पता ही है, हम उसके ऊपर पहले पॉडकास्ट डाल चुके हैं, इन्होंने अपना क्या पचका कराया था, क्या भीड़ को आकर्षित कर लिया था, फिर इतनी एंजाइटी इनको हो जाती है इस सब चीज़ों से। जब भीड़ आकर उमड़ी वहाँ पर तो कहती हैं हम दो घंटे वहाँ पर रुके और हमें बहुत अच्छा लगा हमारा मीटअप, इतना सारा सामान वहाँ से बटोर कर लेकर आई कि अब इनसे इनको ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। तो ये था हमारा रिएक्शन इनकी पहली video पर नेक्स्ट रिएक्शन देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। video पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो subscribe कीजिएगा। मिलती हूँ एक और अच्छी सी video के साथ। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।